बस और स्कूटी की आमने सामने चक्कर में स्कूटी सवार तीन लोग गंभीर रोपसिक खायल घायलों को ग्वालियर किया रिफर्ट थाना चेतर धरेट के पास तेजर अफ़तार बस ने स्कूटी सवार दमपती को चक्कर मारती बस की चकर से पती पतनी एवं बच्चा घायल हुआ है जिने समुदाइक स्वासकेंद्र इंदरगर इलाज के लिए लाया गया जिके सकों ने तीनों घायलों की हालत कंभीर होने पर सभी को ग्वालियर रिफर कर दिया थाना चेतर के ग्राम चीना बंबा के पास आज गुरुबार करीब नौ बज इंदरगर से सेवडा की तरफ से चार है स्कूटी सवार दमपती की एक यात्री बस से भिड़न्त हो गई जिसमें स्कूटी सवार लचमी जाटब उम्र 40 वर्स रगुराच जाटब 49 वर्स नीतू उम्र 16 वर्स निवासी निसरॉल घायल हो गई स्कूटी सवार सेवडा की ओर चार है थे जबकि सेवडा की तरफ से आ रही बस ने सामने से स्कूटी में टकर मार दी जिससे तीन लोग गंभी रोप से घायल हो गई वी आईपी ड्यूची में मुरैना चार है राहूल गुर्चर जो पूर्ग में इंदरगड और धरेट थानों पर पदस्त रहे हैं ने अपना वाहन रोक कर अपने कुछ पोलिस कर्मियों के साथ अपने नीची वाहन से घायलों को इंदरगड स्वास केंद्र पहुचाया ज जीवनी एक स्वाज